ओके, आज बहुत ज़रूरी बात करनी है। पिक्सल की वीडियो एडिट हो रही है दोस्तों। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है? जल्द मिल जाएगी वीडियो।
बस क्या अभी अपलोड कर देते हैं।
ये कल अपलोड होने वाली थी, लेट हो गई एडिटिंग में, अभी तक हुई नहीं। कई दिन से सोच रहा था इस पर बात करूंगा, रह जा रहा था क्योंकि वीडियो में काम इतना चल रहा था। मस्ट वॉच, चाहे आप स्टूडेंट हैं, चाहे आप पेरेंट्स हैं, चाहे आप स्पेशली 20 साल के बच्चे हैं, तो मतलब आपको तो एकदम पी जाना चाहिए इस वीडियो को, अपने अंदर निचोड़ लेना चाहिए। <laughs> क्या बोल रहा हूँ मैं? एक काम करते हैं, थोड़ा बैठ के बात करते हैं, थोड़ा फ्रेम को सुधार दिया जाए, अब अच्छा लगेगा आपको। भाई the way subscribe करिए अगर आप नए हैं। ये मेरा सेकंड चैनल है, वन मिलियन तक जाना है हमको। हेलो, आ रहा हूँ खाना खाने, अभी ज्ञान दे रहा हूँ। <laughs> भाई घर से फोन था, मिसिज लल्लन डोन का। मैंने ये वाला वीडियो सोशल मीडिया पे जब देखा, I think मुझे फेस ब्लर करने की जरूरत नहीं है इस वीडियो में। ये वीडियो सोशल मीडिया पे है, इन्होंने खुद ही बनवाई है, जाहिर सी बात है, तो ऐसा किसी की प्राइवेसी वाली बात है नहीं इसमें। और आपको कहीं दिख जाए तो आपको हेट नहीं देने की जरूरत है, बस बात समझिए। ये शॉप वाले ने वीडियो बना के रील या जहां भी अपलोड किया होगा अपनी शॉप की प्रमोशन के लिए। एक लड़का है, उसके हाथ में पैसा है, लड़का भी क्या अभी कम उम्र का लड़का है, और बगल में जो आप देख रहे हैं ये इनकी मदर है। अब आप सुनो इस बात को, फील करो एक बार।
तो इतने सारे पैसे लेकर आए हो तो किस लिए लेकर आए फोन?
हम आईफोन खरीदने के लिए।
ये सच बोल रहा है? इसको पैसा आप दी है या आप, आप
हम बाबू दिए हैं।
इसको कह रहा है कि मंदिर में फूल बेचते हैं, ये सच बात है?
फूल पत्ती हम बेचीला भैया, ई खाली हमसे तीन दिन से ई खाना ना खाता हूँ।
हाँ।
अगर आपको अभी तक नहीं समझ में आया, भोजपुरी में है ये लैंग्वेज। मैं बचपन से वैसे हरियाणा में रहा हूँ तो मुझे हरियाणवी, थोड़ी पंजाबी वैसे, लेकिन हम लोग उत्तर प्रदेश से हैं तो मुझे भोजपुरी भी आती है। बेसिकली ये उनकी मदर हैं जो कि मंदिर में फूल बेचती हैं और ये पैसा कमाती हैं। लड़का कोई पैसा नहीं कमाता और वही पैसा फोन लेना चाहता है। इसके लिए बच्चे ने तीन दिन तक खाना नहीं खाया, जिद किया तो इनको मजबूरन में वो जिद पूरी करनी पड़ी। और शॉप वाला तो शॉप वाला ही है, वो अपनी मार्केटिंग कर रहा है।
तो आप इनको आईफोन दिला रही हैं, आप खुश हैं?
बेटा खुश है, बाकी इतना पैसा हमके लिया के दिए तबे खुश रहो।
शॉप वाला पूछ रहा है आप उनको आईफोन दिला रही है, आप खुश हैं? इस बच्चे की मदर का चेहरा देखो आप और वो दर्द को फील करो, वो दिख रहा है चेहरे में, आवाज में।
इतना पैसा हमके लिया के दिए तबे खुश रहो।
इन्होंने कहा खुश हैं, अब क्या कहेंगे, माँ बाप हैं, खुशी हैं, बच्चों की खुशी में खुशी ढूंढते हैं। हम लोगों के अक्सर माँ बाप ऐसे ही होते हैं।
लो यार मम्मी को पसंद करे भाई फोन खरीद रहा आईफोन, लो भाई अनबॉक्सिंग करो, ये पैसा दो। सो गाइस देख सकते हैं आईफोन लवर का पावर। खुश हो?
इनकी मदर ने क्यों कहा पैसा कमा के जब देंगे तब खुश होंगी? मुझे ऐसा लगता है, गलत भी हो सकता है, बट क्लियर है, बच्चे ने तीन दिन से खाना नहीं खाया, कहा होगा मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ, मैं इंस्टाग्राम या जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे अपलोड करना होगा बच्चे को। मुझे पर्सनली लगता है रील आजकल ज़्यादा पॉपुलर है, तो रील वगैरह बनाना होगा, कहा होगा मैं पैसा कमाऊंगा, पैसा ला के वापस दे दूंगा, खाना नहीं खाया होगा, जिद किया होगा, उसको उसकी मदर ने साठ हज़ार रुपये दे दिए। काफ़ी लोग आजकल काम कर रहे हैं, अच्छी बात है, सब लोग अपना टैलेंट शेयर कर रहे हैं, बहुत लोग अर्निंग कर रहे हैं, गुड। और यहाँ से चार पांच बातें निकल के आती है, आपको सीख लेने को मिलता है यहाँ पर। ये चीज़ें अक्सर काफ़ी गलती होती हैं, स्पेशली जिनकी एज 20 साल तक होती है, 20 साल से नीचे, क्योंकि 20 साल से ऊपर प्रेशर बहुत बढ़ने लग जाता है, स्पेशली लड़कों पे। जॉब करनी है, नौकरी लेनी है, शुरू होता है वहां से प्रेशर। 25 के बाद प्रेशर एक्चुअली बढ़ना शुरू होता है, 30 साल के बाद तो फिर प्रेशर, ताने, पूरा आसपास का समाज सब ऐसे बिहेव करते हैं जैसे उन्होंने ही आपको खाना खिलाया हो। लेकिन ये सच है, 20 साल तक की एज तक बच्चे जो होते हैं, मैं भी उस एज से निकला हूँ, तो अगर आप 20 साल के हैं तो बुरा मत मानिएगा मेरी बात से, एग्री करोगे आप। 20 साल में अलग ही जोश होता है, ऐसा लगता मैं ही सब जानता हूँ, जो मैं सोच रहा हूँ वही है। अब ये बचकानी हरकत थी कि नहीं, तीन दिन खाना नहीं खाऊंगा तो आईफोन मिल जाएगा, उसने वही गलती करी, एज देख ही रहे हो आप बच्चे की, मदर ने वही गलती कर दी कि बच्चा खाना नहीं खा रहा है, वो दुखी होगा तो मैं दुखी होंगी, साठ हजार रुपये फिर कमा लूंगी। साठ हजार रुपये बहुत लोगों के लिए छोटी कीमत है, बहुत लोग डेढ़ लाख का फोन लेते हैं। मेरा तो टेक चैनल है तो मैं तो दस हजार का फोन, पांच हजार का फोन, डेढ़ लाख का फोन सब दिखाता हूँ। लेकिन मैंने कई बार कहा है हर चीज सबके लिए नहीं है, और सिर्फ फोन ही नहीं, दस लाख की कार भी आती है, पांच करोड़ की कार भी आती है। आपको सोचना चाहिए आपके लिए कौन सा है। सिंपल एग्जांपल दूं, साठ हजार रुपए किसके लिए बहुत ज्यादा बड़ा अमाउंट है। इनकी मदर फूल बेचती है मंदिर में। अब मुझे ये तो नहीं पता वो दिन का कितना कमाती है। अगर आप भी किसी ऐसे परिवार से हैं, मान लीजिए रिलेट करने के लिए एग्जाम्पल दूं, अगर एक मजदूर आदमी है जो दिन की दिहाड़ी करता है तो एवरेज दिहाड़ी चार सौ रुपए मिलती है उसको दिन का। सौ रुपए इसमें से दिन का खर्चा निकाल सकते हैं, बेसिक दाल चावल नमक रोटी के लिए, और तीन सौ रुपए बचे। अब सिक्सटी थाउजेंड को आप तीन सौ रुपए से डिवाइड कर दो, दो सौ दिन लगेंगे उसको, और दो सौ दिन को आप महीने में कन्वर्ट करते हैं ना तो साढ़े छह महीने के आसपास आता है। इतने दिन लगते हैं साठ हजार रुपए कमाने में। इस बीच में अगर कोई बीमार हुआ, किसी के कपड़े लेने हैं, कोई पर्सनल एक्सपेंस आ गया, और हो सकता है वो माँ बाप उस बच्चे को पढ़ाना भी चाहें, तो फिर और ज्यादा लग जाएगा, साल भर भी लग सकते हैं, ज्यादा भी लग सकता है। दिमाग में कुछ आया होगा, लेकिन इसको इतना हल्के मत लेना आप। आपको लगेगा मजदूर, फूल बेचना, हमारे देश में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी on an average monthly earning पंद्रह हजार रुपए से बीस हजार रुपए तक है, बीस हजार से नीचे भी है, पंद्रह हजार, बारह हजार। कोई सिक्योरिटी गार्ड है, कोई टैक्सी ड्राइवर है। ये जो हमने एक मजदूर की चार सौ रुपए दिहाड़ी मानी थी एक दिन की, एक महीने की बारह हजार होती है अगर वो लगातार काम करेगा तब। टैक्सी ड्राइवर में लोग ईएमआई पे कार लेते हैं, तीन चार साल ईएमआई भरते हैं, फिर दिन भर मेहनत करके चलाते हैं, बारह हजार सेविंग नहीं कर पाते क्योंकि उनको ईएमआई भी भरना है। तो बहुत बड़ी गलती कर दी उस बच्चे ने भाई। अब आप में से कुछ लोग जो ये सोच रहे हैं, थोड़ा पॉजिटिव साइड ले जाते हैं इस बात को कि मान लेते हो बच्चा रील बनाएगा और वो पैसा कमा लेगा, फिर तो मतलब वो इन्वेस्टमेंट हो गया ना। लेकिन आप ये नहीं सोच रहे हो, मैं इस दो एग्जाम्पल दूंगा, सोशल मीडिया या कोई भी बिजनेस शुरू करने के लिए। हम लोग सोशल मीडिया पे थोड़ा ज्यादा बात करेंगे क्योंकि बच्चे ने उसी लिए फोन खरीदा है और मुझे उसका ज्यादा एक्सपीरियंस है। दो तरह के नॉर्मली लोग होते हैं जो सोशल मीडिया पे आके वीडियो बनाएंगे। एक जिनके पास पैसा था, वो पहले ही दिन डीएसएलआर ले लेंगे, नहीं ले सकते तो आईफोन ले लेंगे, बेटर लाइट ले लेंगे। और दूसरे टाइप के लोग जिनके पास ये रिसोर्सेज नहीं है, उसको यूट्यूब चैनल शुरू करना है। इसको आप किसी भी छत्तीस यूट्यूबर मिल जाएंगे, किसी से भी जोड़ सकते हो, मुझसे भी जोड़ सकते हो। मैं अपना एग्जाम्पल दूं, ज्यादा आसान लगेगा। मेरे फादर जब रिटायर हुए थे, सत्रह अठारह हजार रुपये सैलरी थी, लेकिन वो फिक्स थी क्योंकि वो गवर्नमेंट जॉब में थे। अब तो रिटायर होकर घर पे हैं। मैंने शुरू किया था, कहाँ गया मेरा फोन, मिल गया मिल गया मिल गया, सैमसंग का फोन है, सोलह सत्रह हजार रुपए का था। तो फोन तो होता है ना कोई ना कोई आपके पास, मेरे पास ये था। मैंने सिर्फ इससे शुरू किया, आठ सौ रुपए का इसमें माइक लगा देता था। I think पंद्रह हजार रुपए के आसपास थी ग्यारह महीने बाद जो पहली अर्निंग आई थी। फिर पैसा बढ़ जाता है, मतलब यूट्यूब से भी आता है, ब्रांड्स के साथ भी कई बार काम करते हैं उससे भी आता है। मैं किसी का डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूँ, अगर मुझे यूट्यूब पे एक वीडियो मिली तो मैं शेयर कर दूंगा। इस भीड़ में मैं कहीं बैठा था, सब लोग मुझसे ज्यादा नंबर ऑफ सब्सक्राइबर्स में थे।
मैं इनसे मिलने गया था। होता ना शुरू में, मिलेंगे भाई यूट्यूबर्स से मिलेंगे। अब उनका डिसरिस्पेक्ट नहीं कह रहा हूँ, एक दिन तो मैं भी सोशल मीडिया पर डाउन हो जाऊंगा ना, लेकिन उतने लोगों में से मैं यहाँ आ गया, वो लोग पीछे रह गए जबकि उनका चैनल चल रहा था। आज की डेट में हम हर सक्सेसफुल यूट्यूबर को देखते हैं, लेकिन उसका स्ट्रगल देखना ही नहीं चाहते। स्टोरी का मतलब यही है, मेरे पास जो फोन था उसी से मैंने वीडियो शूट किया। एक साल बाद डीएसएलआर लेता हूं मैं पचास हजार का लगभग। ओवर द टाइम आज एक वीडियो जो आप देखते हो मेन चैनल पे, सत्रह हजार रुपए के फोन से सत्रह लाख रुपए के आसपास का इन्वेस्टमेंट है। लाइट और कैमरा, जितने लेंसेज यूज होते हैं, मल्टीपल कैमरा। नहीं, मैं शोबाजी नहीं कर रहा हूँ, बस बता रहा हूँ कि रिसोर्सेज अपने आप बढ़ते चले गए। अभी तो मैंने एडिटिंग पीसी वगैरह ऐड ही नहीं किया। शोबाजी इसे नहीं कहते, मैं सिर्फ बता रहा हूँ, वो मैं कार किराए पे लाके दिखा नहीं रहा हूँ। तो कहानी यही था, इस बच्चे को कौन समझाए, या इस बच्चे जैसा आप में से कोई अगर सोचता है कि पहले शुरू तो कर लो, पहले आप कर पाओगे कि नहीं कर पाओगे, टॉपिक ढूंढना पड़ता है ओवर द टाइम. जैसा मैंने कहा, ये बच्चा पक्का रील बनाने के लिए इसने आईफोन लिया है, जितना मुझे उम्मीद है। इस कड़वे सच पे कोई बात नहीं करना चाहता, ना समझना चाहता है। यूट्यूब तो फिर भी एडसेंस से पैसा देता है हमें हर महीने, लेकिन इंस्टा रील्स का क्या, वहां से तो पैसा आता ही नहीं ना महीने का। वो प्लेटफॉर्म खुद आपसे कमा रहा है। आप अब आप सोचोगे कैसे कमाएंगे, कमाते हैं रील से, सिर्फ और सिर्फ ब्रांड से पैसे मिलते हैं, ब्रांड से स्पॉन्सर्ड वीडियो करके, कोलैबोरेशन करके। अब आप कहोगे ये बच्चा वही करेगा ना आगे जाके, ये बच्चा वही सोच रहा होगा, लेकिन इस बच्चे को अभी ये भी नहीं पता होगा कि कैसे आएगा पैसा, शुरू में नहीं पता होता है, ये तो हम ओवर द टाइम सीखते हैं। अब ये बच्चा सिर्फ हवाबाजी में इसने आईफोन खरीदा है, अगर ये सच में कुछ बनाना चाहता है ना, कॉन्टेंट अच्छा तो दे के देखो, हमेशा सिर्फ एडिटिंग और क्वालिटी ही काम नहीं आती। बॉलीवुड मूवी बनाने नहीं जा रहे हो ना आप, और लोग सोशल मीडिया पे रो थॉट्स ज्यादा देखने आते हैं। इसका सोशल मीडिया पे अगर सीरियस तरीके से काम करने का मन होता ना, तो जो रिसोर्सेज मिलते पहले उससे ट्राई करता। सो, ये चीज है, मतलब आप इतना इन्फ्लुएंस मत होइए यार, मतलब चीजों को समझिए थोड़ा रियल लाइफ में। और पेरेंट्स को मैं कहना चाहूंगा, आप लोग भी बच्चों को क्या दिला रहे, पूरी कमाई मत दे दीजिए उनको। सोशल मीडिया से पैसा आता है, लेकिन सब कमा पाएंगे नहीं कमा पाएंगे, कैसे कमा पाएंगे। आप लोग गलत चीजें देख के इन्फ्लुएंस हो जाते हो। आपको ये दिखता है कि हाँ भाई ठीक है, डोली चाय वाला किस तरीके से फेमस हो गया, लोग लिखते हैं एजुकेशन बेकार हो गई, वीडियो हो जाए, इस पे मेरा क्या ओपिनियन है कमेंट में बताइए। और ये गलतियां अक्सर बच्चे करते हैं, मैंने भी कई बार जिद करी हुई है, भाई मुझे ये चाहिए वो दिला दो। किसी ने साठ हजार का आईफोन लिया होगा, किसी ने साठ रुपए के लिए जिद करी होगी, किसी ने छह हजार की जिद करी होगी, सबने करा है, मैंने भी कुछ ना कुछ किया है, लेकिन इतनी बड़ी जिद नहीं करी है कि पूरे जो माँ बाप इतने महीनों की कमाई इकट्ठे ही निपटा दो। आई होप कुछ सीखने को मिला होगा इस वीडियो से। भाई the way subscribe करिए अगर आप नए हैं, समझदार बनिए। मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। हर्षित, इतना रिलैक्स कौन होता है जिंदगी में बताओ आप, घुमा के दिखाओ जरा भाई इसको, इतना ही पैसा कमाना है आपको। <laughs>